Hello everyone, once again welcome back to my channel. Friends, winter के जो प्लांट्स होते हैं वो कम से कम नौ से दस महीने तक फ्लावरिंग करती है। उनमें से कुछ ऐसे परमानेंट फ्लावर प्लांट होते हैं जो विंटर में ही नर्सरी में हमें दिखाई देते हैं और इन टाइम अगर उन प्लांटों को हम अपने गार्डन में ऐड करें तो पूरे साल भर ये प्लांट हमारे गार्डन में रहता है। तो कुछ ऐसे टॉप टेन प्लांट मैं आपके साथ शेयर करूँगी जो परमानेंट होते हैं विंटर के। तो उनके नेम, प्राइस और थोड़ी थोड़ी सी केयर मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगी। तो वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब पहले कर ज़रूर कर दीजिए, नहीं तो आप भूल जाते लास्ट में सब्सक्राइब करना। और पास में बेल आइकन के बटन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो सबसे पहला जो प्लांट है फ्रेंड्स, बहुत ही खूबसूरत और परमानेंट फ्लावर प्लांट है जिसे इम्पेशन या चाइनीज़ बल्सम कहते हैं। इनके फ्लावर इतने खूबसूरत होते हैं, आप खुद देख सकते हैं मेरे प्लांट में कितने अधिक मात्रा में ये प्लांट फ्लावरिंग कर रहा है। और ऐसे ही समर सीजन में भी ये प्लांट फ्लावरिंग करती है। ये एक परमानेंट फ्लावर प्लांट होता है और इन्हीं दिनों हमें नर्सरी में ये प्लांट दिखने को मिल जाता है। तो ये सर्दियों के साथ साथ पूरे साल भर आपके गार्डन में रहता है। तो ये जो प्लांट है फ्रेंड्स नर्सरी में तीस से चालीस रुपये में और अनगिनत कलर इनके हमें मिल जाते हैं। इनमें डबल पैटर्न के भी कलर मिल जाते हैं और ये plant friends shade loving plant हैं। अगर आपके गार्डन में सर्दी में बिल्कुल भी धूप नहीं आती है और फूल भी चाहते हैं तो सबसे अच्छा ऑप्शन यही प्लांट है आपके पास। इस प्लांट को आप अभी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। इस प्लांट के साथ एक बहुत अच्छी बात है फ्रेंड्स है कि साल में किसी भी टाइम ये प्लांट कटिंग के थ्रू भी आराम से ग्रो हो जाती है। सबसे अच्छी बात है यही है। तो ये प्लांट मेरे पास कम से कम तीन से चार कलर है। सारे प्लांट मैंने कटिंग के थ्रू ही अपने गार्डन में ऐड किया था। तो कटिंग लेने का तरीका देखिए फ्रेंड्स, ये जो पत्तियों के साइड का जो पार्ट होता है ये नोट एरिया होता है, यहीं से कटिंग लेके आप छाई वाली जगह पे इसे रखिए, आपकी कटिंग हंड्रेड परसेंट ग्रो होगी। और इसी के पास से फ्रेंड्स ये गुलदावदी कई सारे कलरों में इन दिनों आपको नर्सरी में only fifteen to twenty five rupees के बीच में ये प्लांट दिखने को मिल जाता है। और सबसे अच्छी बात है ये भी एक परमानेंट प्लांट होता है। इन दिनों बहुत ही अच्छी मात्रा में ये प्लांट फ्लावरिंग करता है और कम से कम इनके फ्लावर से फ्रेंड्स जून से जुलाई तक इनमें फ्लावरिंग होती है। रुक रुक के थोड़ी सी फ्लावरिंग करती है। एक बार फ्लावर हो जाने के बाद ये प्लांट कुछ दिनों के लिए रेस्ट पर रहता है। उस टाइम आप बहुत अच्छी तरीके से इसे फर्टिलाइज़र करते हैं तो दूसरी बार फ्लावरिंग के लिए बहुत जल्दी से रेडी हो जाता है। और ये प्लांट अगर आपने अभी भी कटिंग से ग्रो नहीं किया है तो आप लेट नहीं हो, अभी भी आप कर सकते हैं आराम से। इनकी कटिंग आप कम से कम चार से पाँच इंच की कटिंग लीजिए और किसी भी नॉर्मल गार्डन सॉइल में इसे लगाकर छाई वाली जगह पे अगर आप रखेंगे तो इनकी कटिंग भी बहुत जल्दी से ग्रो हो जाएगा। और विंटर की प्लांट में एक बहुत अच्छी बात है फ्रेंड्स, कि आप अगर कटिंग लगा रहे तो वो ग्रो होने के साथ साथ छोटे पौध में भी इनके फ्लावर्स आना शुरू हो जाता है। हमें प्लांट बड़े होने का वेट भी करना नहीं होता है, फ्लावर हमें दिख जाते हैं। और इसी के पास है जो प्लांट है, इसे पिटोनिया कहते हैं। कई सारे कलरों में इन दिनों में हमें नर्सरी में only ten to fifteen rupees में मिल जाता है। और इनकी ग्रोथ इतनी स्पीड होती है फ्रेंड्स कि नर्सरी से लाने के बाद इसे अगर तुरंत आपने रिपोर्ट किया तो वन वीक में आपका जो पॉट है वो पूरी तरीके से भर जाता है। पिटूनिया कम से कम फ्रेंड्स अक्टूबर से लेके जून तक बहुत अच्छी मात्रा में फ्लावरिंग करता है। और मेरे यहाँ फ्रेंड्स है ये अगस्त तक भी फ्लावरिंग करता है, अगर मैं इसे थोड़ी सी बारिश की पानी से और धूप से बचा के रखूँ तो। अभी मैंने एक रिपोर्ट नहीं किया, नर्सरी से लेके आई हूँ क्योंकि पॉट नहीं है मेरे पास। और इस साइड मैंने दो कलर एक साथ ऐड किया है। इसे हैंगिंग बास्केट में भी आप लगा सकते हैं फ्रेंड्स, हैंगिंग बास्केट में भी देखने में काफ़ी सुंदर लगता है ये प्लांट। और एक अच्छी बात है इस प्लांट के साथ फ्रेंड्स कि इनकी ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत नहीं होती है। थोड़ी सी फर्टिलाइज़र अगर आप दे तो ये बहुत तेज़ी से ये प्लांट ग्रो हो जाता है। और इधर है फ्रेंड्स डेंथस। डेंथस भी एक परमानेंट फ्लावर प्लांट होता है। पूरे साल भर ये प्लांट फ्लावरिंग करता है और इन दिनों नर्सरी में कई सारे कलरों के साथ ये प्लांट हमें टेन टू फिफ्टीन या ट्वेंटी रुपीज़ में मिल जाता है। और ये प्लांट मेरे एक साल पुराना प्लांट है और ये प्लांट मैंने अभी लिया है नर्सरी से। कुछ दिन आपके साथ वीडियो भी शेयर किया था और देखिए इनकी ग्रोथ कितनी स्पीड से है।
पहले
तो इस टाइम जितने भी विंटर के फ्लावर प्लांट हैं और जो परमानेंट प्लांट हैं, कोशिश कीजिए फ्रेंड्स उनको आपके गार्डन में ऐड ज़रूर करें, क्योंकि ये कम धूप में भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता ही है। और इधर है फ्रेंड्स ये साल्विया। साल्विया के कई सारे कलर इन दिनों नर्सरी में हमें दिखने को मिल जाता है, लेकिन जो ये रेड कलर है फ्रेंड्स ये काफ़ी सुंदर लगता है।
ये
प्लांट भी परमानेंट फ्लावर प्लांट होता है फ्रेंड्स। अगर आप हिल स्टेशन या हिल स्टेशन के नियर रहते हैं तो पूरे साल भर ये प्लांट फ्लावरिंग करता है। और इन दिनों नर्सरी में टेन टू हमें ट्वेंटी रुपीज़ के बीच में ये प्लांट आराम से किसी भी छोटे से बड़े नर्सरी में ये प्लांट हमें दिखने को मिल जाता है। तो इसे भी आप इस टाइम अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करें। नेक्स्ट जो प्लांट है फ्रेंड्स, हर गार्डनर इसी प्लांट से सर्दियों की शुरुआत करते हैं और हर किसी के गार्डन में मैरीगोल्ड या गेंदा आपको देखने को मिल जाता है। और सबसे अच्छी बात है कि हर छोटे से बड़े नर्सरी में ये प्लांट हमें टेन रुपीज़ के मिल जाते हैं और उनकी छोटी पौध अगर आप ले तो फाइव रुपीज़ के भी मिल जाते हैं। और इन दिनों इन प्लांट में इतनी अधिक मात्रा में फ्लावरिंग होती है और सबसे अच्छी बात है कि इनके फ्लावर का जो साइज़ है वो काफ़ी बड़े-बड़े होते हैं। और जब फ्रेंड्स इसमें फ्लावर आपको दिखे कि कलियाँ बननी ऐसी छोटी-छोटी शुरू हो गई है, तब थोड़ी सी अच्छी तरीके से अगर इसे फर्टिलाइज़र करें तो इनके फूलों का साइज़ भी काफ़ी बड़ा होता है और कई कई महीनों तक ये ऐसे ही फूलों से लदे हुए रहते हैं।
नेक्स्ट जो कॉक्सिकम बहुत ही खूबसूरत और एक हार्डी प्लांट होता है। इनकी दो वैरायटी आती है, एक देसी और एक हाइब्रिड। हाइब्रिड में ऐसी इनकी ड्रॉप वैरायटी होती है। इनमें कई सारे कलर मिल जाते हैं ओनली टेन टू फिफ्टीन रुपीज़ में। और ये कलर देखिए, और इनके जो फ्लावर होते हैं फ्रेंड्स, उनकी भी साइज़ और डिज़ाइन भी काफ़ी सुंदर सुंदर होते हैं नर्सरी में। और ये प्लांट अगर आपने गार्डन में लगाया तो फूल अगर एक बार खिल गया तो कम से कम चार से पाँच महीने तक इसके फ्लावर ऐसे ही खिले रहते हैं। नेक्स्ट जो प्लांट है फ्रेंड्स, ये है रोज़। रोज़ का जो विंटर सीजन है फ्रेंड्स, इनमें फ्लावर तो खिलते हैं बहुत अधिक मात्रा में और इनके फूलों की जो साइज़ होती है वो काफ़ी बड़ी होती है। और इन दिनों नर्सरी में ये प्लांट हमें हंड्रेड टू टू हंड्रेड के बीच में काफ़ी सुंदर सुंदर इनकी वैरायटी दिखने को मिल जाता है। और अगर आपके पास ये प्लांट है तो इनमें बहुत अच्छी तरीके से इस टाइम विंटर में फर्टिलाइज़र ज़रूर करें अधिक फूल लेने के लिए। ये देखिए मेरी प्लांट में एक ही प्लांट है, इसमें कम से कम दो फ्लावर खिले हुए हैं और दो कलियाँ भी बनी हुई है और इसी के साइड में वाइट कलर में भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। इस टाइम इन प्लांटों की धूप की बहुत ज़रूरत ज़रूरत होती है। अगर आपके पास रोज़ प्लांट है तो धूप में ज़रूर रखिए आप, और ये परमानेंट फ्लावर प्लांट होते हैं। इसी के साथ जरबेरा बहुत ही खूबसूरत एक फ्लावर प्लांट होता है और एक परमानेंट फ्लावर प्लांट भी, लेकिन इन्हीं दिनों हमें सर्दियों में नर्सरी में ये प्लांट दिखने को मिल जाता है। Only sixty two hundred rupees के बीच में। वो प्लांट के ऊपर डिपेंड करता है कि कितना बड़ा प्लांट आप ले रहे हैं। और इनके बेबी प्लांट से हम बहुत सारे प्लांट मल्टीप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास पुराना प्लांट है तो नोटिस ज़रूर कीजिएगा उसके आसपास अगर बेबी प्लांट ग्रो हुए तो इस टाइम आप डिवाइड करके एक न्यू प्लांट इसी प्लांट से आप बना सकते हैं। और इनके कलर काफ़ी सुंदर होते हैं और फ्लावर जब इनके खिलते हैं फ्रेंड्स कई कई महीनों तक ऐसे ही खिले रहते हैं। इस प्लांट को भी ज़्यादा धूप की ज़रूरत नहीं होती है। और इसी के साथ जो प्लांट है फ्रेंड्स ये है क्लैंचो। क्लैंचो काफ़ी सुंदर और एक परमानेंट फ्लावर प्लांट होता है। इनकी देसी और हाइब्रिड दो वैरायटी हमें मिल जाता है और कटिंग से इस प्लांट को लगाना बहुत ही इजी होता है। हंड्रेड टू टू हंड्रेड के बीच में ये प्लांट हमें नर्सरी में दिखने को मिलता है, वो भी हाइब्रिड वाली। इसकी देसी जो वैरायटी है फ्रेंड्स वो ट्वेंटी रुपीज़ के मिल जाते हैं और दोनों को आप आराम से मल्टीप्लाई कर सकते हैं कटिंग के थ्रू इन दिनों। तो ये थे कुछ टेन परमानेंट फ्लावर प्लांट जो इन दिनों ही नर्सरी में हमें देखने को मिल जाता है। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइए और नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ फ्रेंड्स, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।